प्रभाविता का नियम है कि दो लक्षन साथ में रहकर भी एक दूसरों पर कोई परभाव नहीं करते हैं तो उसे पर्थकरण का नियम बोला था अब हमारे पास कुछ ऐसे भी है जो हमने सब्दावली के अंतरगत पड़ा अब हमारे पास है संकरपूर्व संकरण यानि बेट क्रोस संकरपूर्व संकरण इसमें क्या होता है जब ये-दि फ यह पास दो लग्षणों का संकरण करवाते हैं जैसे परभावी और अप्रभावी जनग पिडि यानि दो लकषणा दोनों जनकों में से जो जनक थे अभी मैंने आपको बताया कि जनक है एक तो capital T और एक small T यानि परभावी और A परभावी तो हो गया दोनों जनकों यानि capital T या small T में से किसी एक के साथ किया जाता है यानि इन दोनों में से इसका संक्रण किसी एक के साथ करेंगे, तो इस संक्रण को पुर्वत संक्रण करते हैं, यानि इस संक्रण को हम क्या बोलेंगे, किसी F1 PD का संक्रण, अपने जन्रक पीडी में से किसी भी लक्षन, प्रभावी या आप्रभावी के साथ संक्रण करवाया जाता है, तो इसे संक्र पुर्वत स संख्रण का होता है कि इस परकार के संख्रण में अपने प्रभावी संख्रण में क्या होगा कि F1 PD का संक्रन किसके साथ कराएंगे प्रभावी जो अपनी अभिवेक्ति परदर्शित करता है तो इसका करवाते देगो T और T ये है F1 PD अभी हमने का F1 PD का प्रभावी जन्नक PD के साथ प्रभावी जन्नक PD क्या थी T T जिसे हम जन्नक PD के दवारा इंगित करते हैं जननक PD को हम PPD के दबारा भी कर सकते क्योंकि parents PD के लिए आमचे तो TT जब इनके यूगमक बनाएंगे तो एक अलग-अलग पर्थक हो जाएंगे और फिर उनका हम संक्रन करवाएं इन दोनों का अपस में तो हमने यह TT यहां उपड लिग लिए और यह T यहां साइड में लिख प्रकार हमारे पास संक्रन का जो चेकरवोड बने हैं विसी चेकरवड से हमें लक्षन पर रूप और जहिन पर रूप अनूपात निकालने होते हैं लक्षन परूप मैंने आपको बताया था कि जो बाहर से दिखने फर जो लक्षन दिखाए दे अब जैसे और यह है तो एसे जो पोदे होंगे वो लंबे होंगे हमें दिखने पर कैसे दिखाई देंगे लंबे और यह सम्युगमजी उन्युगमजी विश्म विश्छ में विश्व में बढ़ानों यानि जितने भी पोदे प्राप्त हूए वह सारे के सारे सोवपड़ फ्रतिष्ठ का है लंबे यह भी लंबा होगा यह भी लंबा और यह भी लंबा यह भी लंबा चीरों के सरятся में हम ने इसको पर रूप अनुपाद बताया था कि आंत्रिक जो सरंचनहीं होते हैं उसे जीन संक्रण अब हमारे पास दूसरा परिक्षण संक्रण यह इसका ही विप्रित होगा क्या होगा कि इस परकार के संक्रण में संक्रण में ऐ प्रभावी जनक टी टी के साथ संक्रण करवाया जाता है यानि ऐ फ़न पीडी का संक्रण किसके साथ करवाएंगे ऐ प्रभावी लक्षन हमने प्रभावी कराया प्रभावी था संक्रण करवाएंगे तो इस प्रकार हमारे पासे चकरबोड बन गया तो इस प्रकार हमारे पासे चकरबोड बन गया और इस चकरबोड से क्या निकालेंगे अनुपाथ अनुपाथ वही चीज़े है लक्षन परूप और जीन परूप पहले लक्षन परूप का अनुपाथ निकालते देखने पर पोदे कैसे दिखाई देते हैं अब एक एपिटल और एक स्मॉल है तो मतलब दिखने वाले जो लंबे वोदे होंगे और 5 प्रतिषत ही कैसे होंगे वोने पोदे दिखाई देंगे फिर चिन परूप यह आंत्रिक सरंजना को देखते हैं तो दोनों नों देखो यह सेम है और यह सेम है तो विसम यूगमजी टी-टी 50 परतिशत और स्मॉल टी 50 परतिशत अब हम पढ़ेंगे वंसागती के नियमों का मैत्व है इससे पहले एक टोपिक था दिव संगर संगरन उसके लिए अगली वीडियो के अंदर पढ़ते हैं इसमें है कि वंसागती के जो नियम है अभी हमने जो पर्थकरण परभाविता के नियम देखे उससे हमारे लिए क्या लाब है उसके बारे पहले हैसे जीओं में परभाविता की लक्षण को पाया जाना अत्यंद मातूपूर्ण है क्योंकि अनेक हानिकार है कि उन गातक जीन ऐपरभावी होने के कारण परभावी जीन की उपस्तिति में अपने आपको अभीवेक्त नहीं कर पाते हैं इसमें क मेंडल के पर्थकरण नियम की परस्तुति से जीन संकलपना की पुष्टी होती है और मेंडल के पर्थकरण के नियम के अधारपम जीन संकलपना की पुष्टी होती है यानि हर जीन का प्रतेका अलग-अलग कारी होता है इस बात को बदाया जाता है पीसरे पर्थकरण के न में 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 र tokषन वी अलग अलग होते है उसके जो संक्रण वी इस में उप्यों की लखनों को फटाया जा सकता है तता उप्यों की लक्षनों एक साथ एक ही जाती में लाया जा सकता है यानि हम संक्रण विधी यदि दो अलग अलग जाती हैं और दोनों की एक के गुण अच्छे हैं तो उन दोनों गुणों को हम एक साथ लाया जा सकता है किसके दौरा पर्थकरण विधी दौरा फिर है मेंडल की नियमों के उपयोग से रोग परतिरोदक पता अधिक उत्पादन वाले फसली पोदों की किश्में विक्सित किये जा सकती है और इन नियमों की दुवारा हम संक्रण करवा के अच्छी फसलों का बना सकते हैं अगला अलसका मानों जाती के सुधाल संमंधित विज्ञान की साका सूजननी की मेंडली नियमों पर आदा लिता है यानि सूजननी की जिसके अंदर जीन के अंदर फेर बदल किया जाता है यानि जो गुण हमें नहीं चीए उन्हें अहटाया जा सकता है और उसको कहते सूजननिक्की ये सारे के सारे मिवन सागती के नियमों का मैत्व है यानि मेंडल की दिवार दिये गए नियम है उसके इंपोर्ट